राहुल और प्रियंका को अगर वाकई ऐसा लग रहा है कि Hathras जाकर वो देश की बेटियों के साथ खड़े हो जाते, तो Hathras ना जा पाने की भरपाई उन्हें Rajasthan जाकर कर लेनी चाहिए। वहां तो सरकार भी अपनी है, कोई रोकेगा भी नहीं। वो बारां जा सकते हैं जहां दो लड़कियों से गैंगरेप हुआ। वो बांसवाड़ा जा सकते हैं जहां चौदह साल की बच्ची से चार दरिंदों ने रेप किया। वो सिरोही जा सकते हैं जहां आठ साल की बच्ची को भी बलात्कारियों ने नहीं छोड़ा। आखिर Hathras जाने की ही इतनी जिद क्यों है राहुल प्रियंका को? Rajasthan में भी तो बेटियां सुरक्षित नहीं है, उन्हें भी तो इंसाफ चाहिए।
आप या विपक्ष के नेता के रूप में दिल्ली से नेता को बुलाओ, हम उनका अलाउ करेंगे। Rajasthan में घटना तो दुनिया भर में, देश भर में होती है, हम अलाउ करेंगे। कोई बड़े बीजेपी के नेता बड़े से बड़े आए हैं, राहुल गांधी और priyanka gandhi की तरह वो बारह में जाए, भिवाड़ी में जाए, कहीं जाए, हम उनको अलाउ करेंगे जाने के लिए। पुलिस प्रोटेक्शन में अलाउ करेंगे, कोई दिक्कत नहीं हमें। उनको ये कहने का अधिकार नहीं कि वो वहां जा रहे हैं, यहाँ क्यों नहीं आ रहे हैं।
राहुल प्रियंका को Hathras की निर्भया की फिक्र है, होनी भी चाहिए, लेकिन उन्हें Rajasthan की निर्भया नजर क्यों नहीं आती? राहुल प्रियंका को बांसवाड़ा की उस चौदह साल की बेटी से क्या दुश्मनी है जिसे घर से चार दरिंदे उठा ले गए और गैंगरेप के बाद ऐसी हालत कर दी कि डॉक्टर भी उसे बचा नहीं सके।
रात को ग्यारह बजे मेरी लड़की उठा के ले गए, फिर भी उसके साथ में सात जने बुरा हाल किया, उसका बुरा काम किया। और फिर वो हमारे ऊपर इल्जाम डालते कि हम तुम्हारी लड़की हमने ले गए, यूं कह रहे।
लेकिन हम यूं कह रहे हैं कि ऐसी ऐसी बच्ची को तुम कितने मारो और कितने ये करो, हमारे पहले इसे गिरफ्तार होना चाहिए। और वो भी मेरा लड़की चौदह साल की है।
राहुल और priyanka gandhi Rajasthan के सिरोही क्यों नहीं जाते, जहां आठ साल की मासूम के साथ दरिंदगी हुई और हैवानियत की हद पार करते हुए उसकी हत्या कर दी गई? राहुल प्रियंका क्यों नहीं Rajasthan Police पर दबाव बनाते कि वो आरोपियों को जल्द से जल्द गिरफ्तार करे?
ये बहुत दुखद घटना हुई है और जो आरोपी है उसको पकड़ने का प्रयास पुलिस कर रही है और भी मैं राज्य सरकार को अवगत करा के पूरा एक the special team गठित करवा के प्रयास करेंगे कि भाई तत्काल इसकी गिरफ्तारी हो।
और कहीं नहीं तो राहुल प्रियंका बारह ही चले जाएं, जहां दो नाबालिग लड़कियों के साथ हुए गैंगरेप को लेकर पुलिस पर संगीन इल्जाम लग रहे हैं। पीड़ित लड़कियों का परिवार आरोप लगा रहा है कि उन्हें धमकाकर बयान बदलवाने की कोशिश की जा रही है। Hathras की निर्भया तो अब अपने ऊपर हुए जुल्म की कहानी सुनाने के लिए इस दुनिया में नहीं रही, लेकिन राहुल प्रियंका बारह की दो बेटियों से मिलकर उनकी दर्द भरी कहानी तो सुन ही सकते हैं।
कितने जने थे बेटे ये?
पहले दो ही थे, फिर पता है दो तीन और आए थे।
फिर सबने गलत काम किया।
हाँ,
कितने लोगों ने किया बेटा?
वो तीन चार लोग आए थे बाहर
फिर क्या हुआ? फिर कैसे घर पर तुमने पता नहीं क्यों पूछा नहीं पापा वगैरह को, फोन क्यों नहीं किया? क्या धमकियां देते थे वो?
मम्मी पापा को मारने के।
नहीं तो फोन करके बुलाया क्या था?
मैं मुंह पे कपड़ा डाला था घर पे आके।
कितने लोगों ने गलत किया तुम्हारे साथ में?
ऐसे तो दो तीन थे, पर ऐसे पता नहीं है कौन कौन।
बेहोश कर देते थे, गोली दे देते।
दोनों साथ थे तुम, क्या अलग अलग कमरे में थे?
नहीं, दोनों हम तो दोनों बहनें थे साथ में पर।
ये तो सिर्फ कुछ केस हैं जो अभी हाल ही में सामने आए हैं। राहुल प्रियंका को अगर बेटियों के न्याय की लड़ाई में वाकई इंटरेस्ट है तो उन्हें ये जंग Rajasthan से ही छेड़नी चाहिए, क्योंकि पिछले वर्ष देश में सबसे ज्यादा रेप की घटनाएं Rajasthan में हुई हैं। वर्ष दो हज़ार उन्नीस में Rajasthan में बलात्कार के छह हज़ार केस सामने आए हैं। इसलिए राजनीति से ऊपर उठकर राहुल प्रियंका को कांग्रेसी कार्यकर्ताओं से कहना चाहिए कि वो बेटियों की सुरक्षा के लिए उत्तर प्रदेश में भी प्रदर्शन करें, लेकिन Rajasthan को भी ना भूलें, क्योंकि उत्तर प्रदेश से ज्यादा Rajasthan की बेटियों को Congress से उम्मीदें हैं।
उनको ये कहने का अधिकार नहीं कि वो वहां जा रहे हैं, यहाँ क्यों नहीं आ रहे हैं। वो तो हमारी पार्टी के नेता है, हमारी बात पर विश्वास करते हैं, हम रिपोर्ट भेजते हैं, उस पर हमारे नेता विश्वास करेंगे।
चाहे यूपी हो, Rajasthan या कोई और राज्य, रेप की शिकार देश की बेटियां ही होती हैं। बारह से शरद कुमार के साथ आज तक ब्यूरो।